Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे कि किस तरह से आप GPAT 2022 एग्ज़ाम की PREPARATION कर सकते हैं। तो जब भी कोई एग्ज़ाम के लिए आप प्रिपरेशंस करो तो सबसे ज़रूरी होता है उसका प्लान, और साथों साथ जो इम्पोर्टेंट है वो है टिप्स, कि जो इम्पोर्टेंट टिप्स वगैरह को फॉलो करके आप प्रॉपर प्लान करते हैं वो एग्ज़ाम के लिए, तो उसको अच्छे से जो है आप क्वालिफाई कर सकते हैं, उसको क्रैक कर सकते हैं। तो ये सभी को हम जानेंगे ये वीडियो लेक्चर में, स्पेशली अबाउट द GPAT 2022 EXAMINATION। The expert lecture by AMAR sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं STUDY MATERIAL को, test series and video lectures PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करें एंड्रॉयड एप्लीकेशन। अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझिए GPAT एग्ज़ाम को। तो what is GPAT EXAMINATION? सबसे पहले तो GPAT एग्ज़ाम क्या है, तो वो एक नेशनल लेवल का एंट्रेंस EXAMINATION होता है। किसके लिए होता है, तो entry into the M Pharm programs की जो पोस्ट ग्रेजुएशन जो हम कहते हैं, मास्टर डिग्री कहते हैं, उसके एडमिशन के लिए ये एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट किया जाता है। और साथों साथ जो स्टूडेंट ये एग्ज़ाम को क्वालिफाई करते हैं उनको मिलती है स्कॉलरशिप। तो अभी जो आप स्टडी कर रहे हैं बी फार्म के अंदर, तो जो बी फार्म का जो कोर्स हम कहते हैं तो वो कहा जाता है अंडर ग्रेजुएट कोर्स, यूजी जो आप कहते हैं बी फार्म को। बट बी फार्म के बाद जब आपको मास्टर डिग्री करना है कि जिसको हम कहते हैं एम फार्म, तो एम फार्म हो गया आपका पोस्ट ग्रेजुएशन। तो पोस्ट ग्रेजुएशन करने के लिए जो एंट्रेंस EXAMINATION होती है that is a GPAT, that is a GPAT EXAMINATION। और ये GPAT एग्जाम समझो कि आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो आप एलिजिबल हो जाते हैं एम फार्म करने के लिए, और साथ ही साथ आपको मिलती है स्कॉलरशिप। तो ये एक पूरा फ्लो बनता है कि आप बी फार्म कर रहे हैं अभी, बी फार्म के बाद आपका नेक्स्ट टारगेट है समझो कि मास्टर डिग्री करना है, मतलब कि पोस्ट ग्रेजुएशन आपको करना है। पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए एडमिशन लेना है तो उसके लिए GPAT की एग्ज़ाम देना जो है वो काफ़ी ज़रूरी होता है। और जब आप ये GPAT की एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं तो एलिजिबल हो जाते हैं स्कॉलरशिप के लिए कि जो आपको ए आई सी टी जो है वो प्रोवाइड करती है after qualify this GPAT EXAMINATION। तो अब जान लो GPAT EXAMINATION का फुल फॉर्म। तो जी फॉर हो जाता है graduate, G for graduate, P for pharmacy, A for aptitude and T for test. तो ये ऐसा EXAMINATION की जो multiple choice question based examination होते हैं MCQ बेस की, ये आपका कोई क्वेश्चन है और उसके नीचे चार अलग अलग ऑप्शन लिए हैं A B C and D. तो इस टाइप के जो EXAMINATION होते हैं जिसको हम एप्टीट्यूड टेस्ट वगैरह जो कहते हैं, multiple choice questions related examination, तो इस टाइप का ये GPAT EXAMINATION जो है वो कंडक्ट होता है for the entry into the M Pharm courses. तो GPAT एग्ज़ाम का फॉर्मेट क्या रहता है कि जब भी कोई एग्ज़ाम के लिए आप PREPARATION करते हो तो सबसे ज़रूरी है उसके फॉर्मेट को समझना कि कौन सा फॉर्मेट होता है वो एग्ज़ाम का, तो उसके रिलेटेड आप जो है वो अपनी स्ट्रेटजीज जो है वो डिज़ाइन कर सकते हैं। तो GPAT एग्ज़ाम के अंदर टोटल 125 MCQs जो है वो पूछे जाते हैं। टोटल 125 MCQ, हर एक क्वेश्चन का होता है चार मार्क, एक क्वेश्चन हुआ चार मार्क्स का और टोटल मार्क्स हो गए एग्जाम के 500 कि 125 क्वेश्चन, चार मार्क्स का एक क्वेश्चन, तो टोटल एग्जाम हो गई आपकी 500 मार्क्स की। टाइम लिमिट देते हैं आपको 180 मिनट्स एंड नेगेटिव मार्किंग रहती है यहाँ पे minus one for each wrong answer, कि अगर कोई आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो और वो गलत होता है तो उसके लिए माइनस वन जो है वो नेगेटिव मार्किंग है, तो ये खास ध्यान रखना है। और टाइम लिमिट आपको इनफ मिलती है, 180 मिनट्स मिलती है, तो वो इनफ होते हैं एग्ज़ाम को अच्छे से देने के लिए, बिकॉज ऑनलाइन EXAMINATION होती है। अभी आप बात कर दी फॉर्मेट की, मोड ऑफ EXAMINATION तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रहता है कि जिसको सीबीटी कहते हैं, मतलब कि एग्ज़ाम्स होती है ऑनलाइन, कि जो ऑनलाइन एग्ज़ाम कहते हैं हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बेस, तो MCQ बेस्ड ऑनलाइन EXAMINATION होती है ये वाले फॉर्मेट में। तो ये फॉर्मेट आपको समझ में आ गया। अब पेपर का फॉर्मेट समझ लो कि एग्ज़ाम का क्वेश्चन पेपर का फॉर्मेट आ गया। अब पेपर के अंदर कौन से अलग अलग सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आते हैं, तो फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री से पूछे जाते हैं थर्टी एट क्वेश्चंस, PHARMACEUTICS से थर्टी एट, PHARMACOGNOSY से टेन, फार्माकोलॉजी से ट्वेंटी एट एंड अदर सब्जेक्ट्स के टोटल इलेवन क्वेश्चंस मिलाकर टोटल one twenty five multiple choice questions पूछे जाते हैं GPAT की EXAMINATION के लिए। तो ये है उसका कॉमन फॉर्मेट विथ MCQs। तो अब समझ लो कि GPAT एग्जाम की प्रिपरेशंस करनी है तो उसका बेनिफिट क्या है। तो यहाँ पे जो बेनिफिट है वो आपको पता होगा, तो आप अच्छे से उसके लिए प्लान करोगे, आपके लिए एक गोल सेट हो जाएगा। बिकॉज जब भी कोई प्रिपरेशंस करनी है तो ज़रूरी है आपके पास कोई गोल। तो वो जो गोल आपको कहाँ से मिलेगा, तो GPAT एग्ज़ाम के जो BENEFITS है वही से आपको जो है ये आपका गोल मिलेगा। तो सबसे पहला बेनिफिट है कि GPAT एग्ज़ाम की जो स्कॉलरशिप, और वो स्कॉलरशिप है बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ।
कि एक महीने का आपको ये बारह हज़ार चार सौ रुपये जितना स्कॉलरशिप जो है वो हर मंथ मिलता है टिल ट्वेंटी फोर मंथ की। जब आप मास्टर डिग्री में एडमिशन लेते हैं तो ट्वेंटी फोर मंथ्स तक आपको हर महीने बारह हज़ार चार सौ रुपये का जो स्कॉलरशिप जो है वो ए आई सी टी प्रोवाइड करती है as a post graduation scholarship programme की। पोस्ट ग्रेजुएशन स्कॉलरशिप प्रोग्राम जो है ए आई सी टी का, तो उसके अंतर्गत आपको ये स्कॉलरशिप देती है ए आई सी टी। तो आपके लिए गोल होना चाहिए कि GPAT क्वालिफाई करके ये फाइनेंशियली जो सपोर्ट लेने का आपके अंदर ये गोल होना चाहिए कि जो स्कॉलरशिप का एक गोल होना चाहिए कि आपको मास्टर डिग्री स्कॉलरशिप के साथ ही करनी है, तो ये बेनिफिट आपके लिए गोल बन सकता है। सेकंड है एडमिशन टू मास्टर डिग्री, कि जिसको हम कह सकते हैं एम फार्म, कि GPAT एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद आप एम फार्म के अंदर एडमिशन ले सकते हैं आसानी से। And to be eligible for other examinations like NIPER, कि जब आप GPAT एग्ज़ाम क्वालिफाई कर सकते हैं तो उसके बाद जो NIPER जो टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूशन है फार्मा के अंदर, तो NIPER के अंदर एडमिशन के लिए जो NIPER अपना खुद का एंट्रेंस एग्ज़ाम लेता है, तो वो एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल बनने के लिए प्राइमरी रिक्वायरमेंट होती है GPAT एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना। तो अगर आप GPAT एग्ज़ाम क्वालिफाई कर जाते हैं तो उसके बाद आपको एलिजिबिलिटी मिलती है NIPER एग्ज़ाम देने की। चौथा बेनिफिट ये है कि you will get the additional qualification, एक आपको एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन मिलेगा कि आपने ऑल इंडिया लेवल की EXAMINATION जो है वो क्रैक किया, because इसके बाद आपको ए I R मिलेगा कि जिसको हम कहते हैं ऑल इंडिया रैंक, और ये exam all over India level होती है, नेशनल लेवल एग्ज़ाम है। तो नेशनल लेवल एग्ज़ाम पास करने के बाद जो आपके पास एक एडिशनल क्वालिफिकेशन आ जाएगी कि you are a GPAT qualified student. फिर बात आती है पांचवें इंपॉर्टेंट बेनिफिट की कि higher rank means top institute admission, कि आपका गोल है कोई ऐसे टॉप इंस्टीट्यूट में से मास्टर डिग्री करने का, तो वो गोल को आप अचीव कर सकेंगे by achieving the higher rank in a GPAT examination. की GPAT एग्जाम के अंदर आपका काफ़ी अच्छा रैंक आता है, तो वो रैंक के बेसिस पे आप टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूशंस के अंदर एडमिशन ले सकते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए। और ये सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि scholarship that means financial benefits, कि आपको फाइनेंशियल BENEFITS मिलेंगे, मतलब कि बारह हज़ार चार सौ पर मंथ, तो ट्वेंटी फोर मंथ्स के अप्रॉक्सीमेट आपको थ्री लैक्स जितने पैसे मिलते हैं मास्टर डिग्री करने के लिए, कि जो आप एक्सपेंस कर सकते हैं उसको खर्च कर सकते हैं आपके मास्टर डिग्री के अंदर। आपका जो हॉस्टल का खर्चा है, जो भी आपके एक्सपेंसेस होते हैं वो उसमें से आप निकाल सकते हैं मास्टर डिग्री करने के लिए। कि आपके कॉलेज की फ़ीस का हो, जो भी आपका कोई खर्चा है प्रोजेक्ट वर्क रिलेटेड या फिर आपकी जो हॉस्टल फीस वगैरह है, ट्रैवलिंग कोई करते हैं आप तो वो रिलेटेड खर्चा, तो सब खर्चा आप आसानी से निकाल सकते हैं बाय यूजिंग दिस स्कॉलरशिप। तो ये है BENEFITS. तो यही BENEFITS को अचीव करने के लिए ज़रूरी है कि प्रॉपर प्लान करके GPAT EXAMINATION की तैयारी करें। तो GPAT EXAMINATION के अब टिप्स को शुरू करते हैं, प्लान्स की शुरुआत करते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट है बेसिक नॉलेज की। ये जो बात करते हैं कि दिमाग की जो बत्ती जलाना, तो that means कि बेसिक नॉलेज की जब आपके दिमाग की बत्ती अच्छे से जली हुई है, मतलब कि आपके पास अच्छे से बेसिक नॉलेज है, और ये बेसिक नॉलेज ही आपको हेल्प करेगा GPAT एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए। तो only basic knowledge of pharmacy will make it easier to crack the GPAT examination. So cover the basic of each and every topic कि जो भी आप स्टडी करते हैं तो उसका बेसिक कॉन्सेप्ट अच्छे से समझे। बेसिक कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग टू आप स्टडी करोगे तो GPAT एग्जाम को आसानी से जो है वो क्वालिफाई कर पाओगे। So focus on the basic concept कि जो बेसिक कॉन्सेप्ट है कि जो भी कोई आप टॉपिक पढ़ रहे हैं उसके अंदर से सबसे पहले उसका बेसिक कॉन्सेप्ट कर लीजिए कि उसके अंदर मेन बेसिक फंडा क्या है, बेसिक नॉलेज वहाँ से ले लीजिए, तो वो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट टिप्स रहेगी to start with GPAT examination. की GPAT का जो सिलेबस है वो आप आसानी से GPAT की जो वेबसाइट है वहाँ से डाउनलोड कर सकेंगे, उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आसानी से आप GPAT का सिलेबस जो है वो डाउनलोड कर सकोगे। तो सिलेबस तो मैं आपको लिंक में दे रहा हूँ, बट ज़रूरत है कि जो भी टॉपिक आप सिलेबस वाइज करते हैं तो उसके बेसिक कॉन्सेप्ट अच्छे से करें। फिर बात आए तो कहाँ से शुरुआत करनी है, तो start with the main subjects की जिसका वेटेज ऐसा है कि उसमें से 38 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, 28 जितने क्वेश्चंस निकलते हैं। तो ऐसे जो मेन सब्जेक्ट है जैसे कि फार्माकोलॉजी है, PHARMACEUTICS है, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, कॉग्नोसी, तो ये चार आपके मेन सब्जेक्ट हो जाएंगे। कि कॉलोजी से हमने देखा कि ऑन ऑन एवरेज 28 जितने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कॉलोजी से पूछे जाते हैं, 38 जितने PHARMACEUTICS से आते हैं। उसी तरह से केमिस्ट्री जो पूरा बन जाता है कि normal chemistry, inorganic chemistry, organic, analytical chemistry, medicinal chemistry, सभी के मिलाकर टोटल उसके भी 38 क्वेश्चंस आते हैं। कॉग्नोसी से 10 एक क्वेश्चन आते हैं। तो ये आपका हो जाएगा मेन सब्जेक्ट्स। तो ये मेन सब्जेक्ट से आप PREPARATION स्टार्ट करके आप फार्माकोलॉजी लेते तो उसको अच्छे से प्रिपेयर करें, स्यूटिक्स को अच्छे से प्रिपेयर करें पूरा। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट है कि PLANNING के अंदर आप स्टार्ट कर सकते हैं मेन सब्जेक्ट से। फिर जब मेन सब्जेक्ट कर रहे हो तो उसके साथ हो साथ आप माइनर सब्जेक्ट को भी थोड़ा बहुत कर सकते हैं कि जिससे आपको जो है वो थोड़ा रिफ्रेशमेंट लगे कि do not skip the minor subject and topics, they will help you to qualified GPAT examination. जैसे कि आप देखो बायोकेमिस्ट्री है तो एक माइनर सब्जेक्ट होगा, जूरिस्प्रूडेंस है कि जिसको फॉरेंसिक फार्मा कहते हैं, माइक्रोबायोलॉजी है, बायोटेक्नोलॉजी है, तो ऐसे जो सब्जेक्ट्स है कि जिसको माइनर सब्जेक्ट्स के कैटेगरी में हम रखते हैं तो उनकी भी अच्छे से प्रिपरेशन साथों साथ करनी चाहिए with the major subjects. Day by day also make the schedule to read the topics of minor subject and their topic. Make your own time table. ये ज़रूरी है कि प्रॉपर सभी स्टूडेंट का जो टाइम जो है वो अलग अलग होता है स्टडी करने का, कि कोई मॉर्निंग में अर्ली उठ के प्रिपरेशंस करते, कोई रात को लेट नाइट तक स्टडी करते हैं। तो डिपेंड ऑन you कि आप जो है प्रॉपर अपना खुद का एक टाइम टेबल जो है वो सेट कर सकते हैं और वो टाइम टेबल के अंदर आप प्रॉपर फिक्स कर दीजिए कि कौन कितने आवर्स आपको मेजर सब्जेक्ट की प्रिपरेशन करनी है, कितने आवर्स आपको माइनर सब्जेक्ट की। तो उसके तरह से एक प्रॉपर ये टाइम टेबल बना लो और वो टाइम टेबल को आप जो है अपने रूम के अंदर लगा सकते हैं कि जिससे आप प्रॉपर वो टाइम टेबल के अकॉर्डिंग टू प्रिपरेशंस कर सके। इवन आप वीकली भी प्लान कर सकते हैं कि आप मंडे को कौन से सब्जेक्ट की प्रिपरेशन करोगे, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और फिर संडे। तो पूरा एक कैलेंडर की तरह एक अच्छे से आप प्लानिंग कर सकते हैं और इससे क्या होगा कि आपकी एक प्रॉपर सिस्टमेटिकली स्टडी होगी टाइम टेबल बेस्ड। और उसमें आप समझो कि कोई दिन संडे को समझो कि आप ऐसा फिक्स करते कि सभी माइनर सब्जेक्ट्स को उस दिन पढ़ना है, फिर मंडे को आप PHARMACEUTICS सेट करते हैं, ट्यूसडे को कॉलोजी करते हैं। तो उससे क्या होगा कि प्रॉपर आपका एक टाइम टेबल के अकॉर्डिंग टू प्रिपरेशन जो है वो होगी कि जो एक प्रॉपर प्लान बनेगा। तो ये होगा GPAT एग्जाम का माइनर सब्जेक्ट रिलेटेड। फिर make a routine to read the different topic as per the syllabus. तो ऐसा एक रूटीन बनाए कि जिससे आप क्या कर सकते हैं कि अलग अलग टॉपिक्स को स्टडी करेंगे। जैसे आप PHARMACEUTICS से लेते हैं टैबलेट डोजेस फॉर्म, फिर फॉरेंसिक फार्मा से आप शेड्यूल को पढ़ते हैं, फिर आप माइक्रोबायोलॉजी वगैरह से स्टेरिलाइजेशंस लेते हैं और बायोकेमिस्ट्री से आप विटामिन वाला चैप्टर लेते हैं। तो प्रॉपर एक शेड्यूल बना दो कि लाइक समझो कि 10 बजे 10 ए एम को आप समझो कि टैबलेट के लिए स्टडी करते हैं, फिर दोपहर 12 बजे के आसपास आप शेड्यूल करते हैं, फिर थोड़ा रेस्ट वगैरह करके शाम को 4 बजे आप स्टरीलाइजेशन पढ़ते हैं और फिर रात को 7 या 8 बजे के आसपास आप विटामिन्स करते हैं। तो उससे क्या होगा, एक ही दिन में अलग अलग ये सब्जेक्ट्स करने से या फिर अलग अलग ये टॉपिक्स करने से जो कई बार हम बोर हो जाते हैं, ऐसा नहीं होगा। तो make a routine to read the different topic as per the syllabus, कि प्रॉपर आप अलग अलग टॉपिक्स को एक ही दिन में पढ़े, इस तरह से प्रॉपर एक टाइमलाइन सेट करके and set your own time table and read the various topics each day.
Sometime we get bore due to the read one subject full day, so never do one subject whole day, mix up the topics. अब यहाँ पे क्या होता है कि पूरा दिन PHARMACEUTICS पढ़ लेने से बोर हो जाते हैं आप, या फिर पूरा दिन कॉलेजी पढ़ के बोर हो जाते हैं। तो ज़रूरी है कि एक ही दिन में तीन या चार अलग अलग सब्जेक्ट्स के टॉपिक्स कॉम्बिनेशन करें और वो आप प्रिपेयर करेंगे, जिससे क्या होगा, अच्छे से आपको ये फ़ायदा होगा, बोर नहीं होगी। और सभी सब्जेक्ट को मिक्सअप में करने से सभी टॉपिक्स एक साथ कवर होते कि लाइक टैबलेट भी आपने थोड़ा पढ़ा, फिर शेड्यूल्स का भी कर लिया, स्टरीलाइजेशन भी किया एंड विटामिन्स का भी पढ़ा। तो इस तरह से आप अपना खुद का प्रॉपर एक शेड्यूल सेट कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग टू एक प्रिपरेशन प्लान बना लीजिए कि जिससे आप बोर भी ना हो और काफ़ी अच्छे से प्रिपरेशन हो जाए GPAT एग्ज़ाम की। फिर बात आती है कि sometime we see the other to do doing the preparation and become tense और वरीड। कई बार जो एनसीएस हो जाते हैं, हम चिंता हो जाती है कि लाइक कोई जो स्टूडेंट है वो ऐसे प्रिपरेशंस कर रहे हैं कि आपको ऐसा लगे कि उनकी प्रिपरेशन आपसे काफ़ी बेहतर हो रही है। और कई बार आप जो ग्रुप डिस्कशंस करते हैं उसमें किसी स्टूडेंट ने ऐसा कहा कि उसकी प्रिपरेशंस इस तरह से हो रही है, उसने टॉपिक्स कुछ ज़्यादा कवर कर लिए है और वो टॉपिक समझो कि अभी तक आपने पढ़े भी नहीं है, तो उससे क्या होता है कि आपको टेंशन होती है। बट ऐसा कोई करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरे की प्रिपरेशंस करते देख हमें टेंशन नहीं लेना है, सिर्फ अपने अच्छे से प्रिपेयर करता रहना है। सो नेवर गेट एंशियस और scare by see others preparation. दूसरों लोगों की, दूसरे स्टूडेंट्स की प्रिपरेशंस को देख के ना ही आपको डरना है। नेवर गेट एंशियस और स्केयर, ना ही डरना है और ना ही कोई चिंता करनी है by see others preparations. So never get, ये पॉइंट खास आपके लिए गोल्डन सेंटेंस बना रहेगा throughout your preparation of GPAT examination. और only focus on yourself and be confident कि ये जो देखो, ये जो स्टूडेंट आप देख रहे हैं कि प्रॉपर कॉन्फिडेंस के साथ अपनी जो दिमाग की बत्ती भी उसकी जली हुई यहाँ पे आप देख सकते हैं, और प्रॉपर ये जो बुक्स है उसके साथ ये नोट्स साथ में बना रहा है और प्रॉपर कॉन्फिडेंस के साथ प्रिपरेशंस करना है, ना ही कि दूसरे की प्रिपरेशंस को देखकर इस तरह से स्केयर हो रहा है या फिर एनसीएस हो रहा है। कि ये देखो, ये स्टूडेंट्स टेंशन के अंदर है, उनको एनसीएस मतलब कि चिंता हो रही है और ये स्टूडेंट जो है वो काफ़ी डरा हुआ लग रहा है। तो ये सब हमें नहीं करना है। You have to be this like, किस तरह से प्रॉपर कॉन्फिडेंस के साथ ही प्रिपरेशन जो है वो करता रहना है। फिर बात आती है कि जब भी कोई एग्जाम की प्रिपरेशंस करे तो इम्पोर्टेंट है कि ओल्ड क्वेश्चंस पेपर को सॉल्व करे।
तो GPAT के जो ओल्ड क्वेश्चंस पेपर है वो खास सॉल्व करें आप, कि जब भी कोई भी एग्जाम हो कि आप सेमेस्टर एग्जाम की PREPARATION कर रहे हैं तो भी प्लान मेन यही होता है कि आप ओल्ड पेपर्स को चेक करके आपको पता आएगा, पता चलेगा कि कौन से टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। So start to solve the old GPAT papers day by day, it help you to increase your confidence level. के डे बाय डे आप समझो कि GPAT के पुराने पेपर्स सॉल्व करते हैं तो उससे आपको फ़ायदा होगा। Habit to solve old papers give you idea about the what type of question ask in previous examination. कि प्रीवियस एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए वो कैसे पता चलेगा, तो जब आप ये ओल्ड पेपर सॉल्व करते हैं। तो ओल्ड पेपर सॉल्व करने के लिए आप PHARMAROCKS के ऐप ऊपर से आसानी से सॉल्व कर पाओगे। वहाँ पे हमने एक प्रॉपर एक आपके लिए कोर्स बनाकर रखा है कि जहाँ पे आप जाके सभी पेपर्स को अच्छे से जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। तो ये एक प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी कि GPAT ओल्ड पेपर्स कैसे सॉल्व करें। तो बाजू में ही उसका सॉल्यूशन है कि PHARMAROCKS की जो मोबाइल एप्लीकेशन है वहाँ पे हमने सभी ओल्ड पेपर्स आपको अच्छे से दे दिए कि जो आप सॉल्व कर सकते हैं। फिर बात आती है कि कितने MCQ दिन में सॉल्व करें, तो मिनिमम 50 जितने MCQ हर दिन आप सॉल्व करें। कि जैसे आपने बात की कि टैबलेट चैप्टर पढ़ रहे हैं तो टैबलेट चैप्टर पढ़ने के बाद उसके रिलेटेड थोड़े क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए। आप समझो कि विटामिन्स पढ़ रहे तो उसके रिलेटेड थोड़े मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सॉल्व करें। तो एटलीस्ट दिन में 50 जितने MCQ आप ज़रूर से सॉल्व करें। So MCQ practice is necessary in it improve the thinking ability of the students to improve them day to day by solving the questions. अब जो थिंकिंग कैपेसिटी जो आती है कि जो आप सोचते हैं कुछ, कि जो कोई क्वेश्चन आप देखते हो कि ये यहाँ पे क्वेश्चन पूरा लिखा हुआ है, नीचे उसके चार अलग-अलग ऑप्शन है, तो क्वेश्चन आपने देखा, नीचे चार ऑप्शन, तो आप क्या कर सकते हैं वो ऑप्शन के बारे में सोचते हैं। तो मेन जो थिंकिंग की बात आती है कि जो थिंकिंग एबिलिटी, तो थिंकिंग एबिलिटी कहाँ से इम्प्रूव करे आपकी, तो वो है MCQ की। जब सोचते हैं कब हम, कि जब किसी क्वेश्चन आपके सामने होता है तो ही हम सोचते हैं, वरना सिर्फ हम पढ़ते ही हैं। कि कई बार क्या होता है कि सिलेबस है तो सिलेबस को सिर्फ हम क्या करते हैं, रीड करते हैं, बट उसके रिलेटेड प्रैक्टिस कहाँ करी जाती है, तो प्रैक्टिस के लिए ज़रूरी होता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को सॉल्व करना। तो उससे पता चलेगा कि आपने जो रीड किया है वो कितना आपने याद रखा है, एज वेल एज कितना आपका प्रॉपर आईक्यू ऐसा है कि जिससे आपने जो भी पढ़ा वो आपको याद रहा है, और उसके अकॉर्डिंग टू आपकी थिंकिंग एबिलिटी कितनी है MCQs को सॉल्व करने की। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि साथों साथ MCQ सॉल्व करते रहे, solve the topic wise MCQ, full syllabus MCQ, subject wise MCQ, सभी तरह से MCQ सॉल्व कर सकते हैं। उसका भी सॉल्यूशन आपको PHARMAROCKS के ऐप ऊपर मिल जाएगी। जो ऑनलाइन कोर्सेज हमने जो बनाए हैं आपके लिए कि वहाँ पे आप टेस्ट सीरीज़ सॉल्व कर सकते हैं कि जो टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज़ रहती है, फुल सिलेबस टेस्ट सीरीज़ रहते हैं एंड सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी रहते हैं कि जिससे आप जो MCQ की प्रैक्टिस कर सके with solution and explanation. So side by side evaluate yourself by giving the test like mock test है, online pre GPAT test, PHARMAQUIZ, GPAT test series, MCQ series, ऐसे जो टेस्ट होते हैं वो भी आपको सॉल्व करते रहने चाहिए कि जब आप प्रिपरेशंस कर रहे हैं। तो PHARMAROCKS की ऐप ऊपर आप अब हमको ऐसा अफोर्डेबल कोर्स दे रहे हैं कि जो सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ के अंदर आप एक साल तक चाहे जितना यूज़ कर सकते हैं कि जिसके अंदर 365 प्रीमियम टेस्ट 365 डेज में सॉल्व करें, टॉपिक वाइज टेस्ट मिलेंगे, PHARMAQUIZ टाइप क्वेश्चंस मिल जाएंगे, GPAT टेस्ट सीरीज पूरा आपको कवर करवाएंगे PHARMAROCKS की ऐप ऊपर कि जो बेस्ट कोर्स रहेगा आपके लिए इस टाइप का इवेल्यूशन की जो आप टेस्ट देने के बाद जो इवेल्यूशन की बात करते तो वो टेस्ट देने के बाद आपका जो है वो रिजल्ट जनरेट होता है। रिजल्ट देने के बाद वो प्रॉपर रिजल्ट एनालिसिस आएगी, आपका रैंक जनरेट होगा। इवन वो टेस्ट देने वाले जो दूसरे स्टूडेंट है जो टॉपर्स है उनके साथ भी आप अपना रैंक कंपैरिजन, रिजल्ट कंपैरिजन कर सकते हैं। तो उससे क्या होगा कि प्रॉपर इवेल्यूशन होगा आपका कि किस तरह से आप प्रिपरेशन, आपकी प्रोग्रेस हो रही है। तो प्रोग्रेस होना ज़रूरी है और प्रोग्रेस से लिए, लिए ज़रूरी होता है टेस्ट देना कि जैसे रेगुलर जो आप टेस्ट देते हैं उससे ही आपको पता चलता है कि आपकी प्रिपरेशंस की प्रोग्रेस क्या है। और प्रोग्रेस जब हमें पता चलती है तो भी हम सोच देख सकते हैं कि आपका जो PLANNING है वो प्रॉपर डायरेक्शन में जा रहा है कि जिससे आपकी प्रिपरेशंस काफ़ी अच्छी हो रही है। फिर बात आती है कि to become the GPAT qualify is your dream, so chase your dream without the fear. कि जो बात आती है कि be fearless in the chase of your dreams, कि जो भी आपके ड्रीम्स है, जो भी आपके गोल है, तो ड्रीम को हम साथों साथ गोल के साथ भी रिप्लेस कर सकते हैं। वो आपके ड्रीम के बजाय समझे कि आप गोल वर्ड यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं कि be fearless in the chase of your goal, कि आपका जो गोल है उसको चेस करना है, अचीव करना है, तो उसके लिए आपको फियरलेस बन के अच्छे से प्रिपरेशंस करनी पड़ेगी। So be relax and do not get worry about the exam, be fearless before the GPAT exam to get the success. कि अगर आप अभी से टेंशन लेके कि मेरा क्या होगा, मैं क्वालिफाई होगा या नहीं, डिसक्वालीफाई हो गया तो क्या होगा, तो ऐसे नेगेटिव थॉट्स नहीं लाने हैं आपके माइंड के अंदर। सिर्फ पॉजिटिविटी को बना के रखे अच्छे से प्लान करके जो है वो GPAT की PREPARATION करनी चाहिए कि जिससे आप जो है वो उसके अंदर सक्सेस जो है वो अचीव कर सके। तो फियरलेस बन के ही PREPARATIONS करनी है। Never leave easy subjects like jurisprudence, dispensing, calculation, as there are very direct questions from them and if you have read them it will help you to score the marks. कि जैसे कि जूरिस्प्रूडेंस है कि लाइक उसके शेड्यूल्स वगैरह होते हैं, एक्ट्स वगैरह होते हैं, फॉर्म्स वगैरह होते हैं, तो वहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं कि जो सेक्शंस वगैरह आते हैं कि ड्रग इंस्पेक्टर कौन से सेक्शंस के अकॉर्डिंग टू अपॉइंट किए जाते हैं, उनके पावर कौन से सेक्शन के अकॉर्डिंग टू, तो वैसे क्वेश्चंस डायरेक्ट पूछे जाते हैं। सेम लाइक that आप देखो तो डिस्पेंसिंग PHARMACY की जो हम कहते हैं कि PHARMACEUTICS जो है, फॉर्मुलेशंस वगैरह, उसमें से डायरेक्ट क्वेश्चंस आ सकते हैं। Calculations related questions, name reactions जो है वो फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का, तो वहाँ से क्वेश्चंस डायरेक्ट पूछे जाते हैं without any type of twist. तो ऐसे सब्जेक्ट भी अच्छे से करते रहे साथों साथ। फिर make a notes while studying, ये खास इंपॉर्टेंट है कि टेक द नोट्स, कि अच्छे से अपने हैंडी नोट्स बनाए, कि जो बात आती है ना कि हैंडी नोट्स, अपने खुद के नोट्स, कि अपनी खुद की हैंड राइटिंग्स में लिखे हुए ये नोट्स। तो ये नोट्स कब काम आएंगे कि जब आपको रैपिड रिवीजन करना है आखिर के दिनों में, कि जब एग्ज़ाम का पंद्रह दिन बचा है, ट्वेंटी डेज़ बचे हैं, वन वीक बचा है, या फिर एग्ज़ाम के दो तीन दिन पहले भी आपको समझो कि रिवीजन करना है, तो रैपिड रिवीजन के लिए सबसे हेल्पफुल बनते हैं ये हैंडी नोट्स। तो ये खास कि जो भी आप स्टडी करते हैं, बिकॉज कई बार आप क्या करते हैं यूट्यूब वीडियोस पर से PREPARATIONS करते हैं, कई बार आप कोई ऐप में से वीडियोस वगैरह देखते हैं, कई बार आप इंस्टाग्राम पे कोई इंपॉर्टेंट पोस्ट वगैरह देखते हैं, टेलीग्राम पे देखते हैं, तो वो क्या होता है कि सभी अलग-अलग सोशल साइट्स पर आपने कंटेंट देखा, फेसबुक पे भी कई बार अलग-अलग ऐसे पोस्ट इंपॉर्टेंट शेयर की होती कि, तो वो जो पोस्ट आप देखते हैं, कोई यूट्यूब वीडियो देखते हैं इंपॉर्टेंट इस तरह का, ऐप ऊपर कोई कंटेंट है, व्हाट्सएप ग्रुप में कोई इंपॉर्टेंट नोट्स वगैरह शेयर किए, तो उसके आप हैंडी नोट्स बना लो। तो क्या होगा, यूट्यूब से पढ़ा हुआ भी यहाँ पे आ जाएगा, ऐप में से पढ़ा हुआ भी यहाँ पे ऐड हो जाएगा, इंस्टाग्राम पे देखा, व्हाट्सएप पे देखा, जहाँ पे भी आपने इंपॉर्टेंट कंटेंट देखी, इवन आपके पास बुक्स है, STUDY MATERIAL है, उसमें से भी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ऐसे लगे कि जो नोट डाउन करना काफ़ी ज़रूरी है, तो वो सब आप ये अपनी हैंडी बुक्स के अंदर, हैंडी नोट्स के अंदर अच्छे से लिख लेंगे कि जिससे रैपिड रिवीजन में काफ़ी फ़ायदा होगा। फिर बात करें तो start the revise GPAT syllabus along with MCQ solution, कि जो भी आपके पास सिलेबस है कि आपने सॉफ्ट कॉपी के अंदर आपके लैपटॉप के अंदर रखा है, आपके मोबाइल के अंदर सिलेबस है, तो अच्छे से जैसे कि ये देखो यहाँ पे ये नोट्स बनाए हुए हैं, साथों साथ ये बुक्स वगैरह भी है, और प्रॉपर रिफ्रेशमेंट के साथ कि आप अच्छे हेल्दी खाना भी खा खा रहे हैं, साथ में बुक्स वगैरह है और उसका अच्छे से आप क्या कर रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं। तो start the revise GPAT syllabus along with MCQ solution. Revision is the key point for your examination कि एग्जाम से पहले आप अच्छे से सिलेबस को रिवाइज कर सकते हो। रिवीजन तभी अच्छे से होगा कि जब आपने अच्छे से नोट्स बनाए होंगे। इवन आप देखो यहाँ पे ये पॉइंट्स भी हाईलाइट्स किए हुए हैं बुक्स के अंदर, तो ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बनते हैं। And revision is a necessary, so do it regular. कि जो भी आप पढ़ते हैं तो एक दिन ऐसा बना दीजिए कि वो रिवीजन डे बना लीजिए कि आप में, जैसे मैंने आपको पूरा कैलेंडर बताया कि संडे है, फिर Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. तो ये जो सात दिन है वीक के, उसमें से एक दिन ऐसा आप फिक्स कर दें, लाइक संडे पे आपने फिक्स किया तो Sunday is for only the revision. तो वो भी आपको काफ़ी फ़ायदा करेगा कि आप संडे को सिर्फ रिवीजन करेंगे कि मंडे से सैटरडे तक आपने जो भी स्टडी, स्टडी की है, प्रिपरेशंस की है, वो आप संडे को अच्छे से रिवाइज करोगे। तो उससे क्या होगा कि रिवीजन करने से आपकी जो याद शक्ति है वो और ज़्यादा बढ़ेगी और वो पॉइंट आपके इतने स्ट्रांग हो जाएंगे कि आपको जो है वो ईजीली याद रह जाएंगे। तो रिवीजन जो है वो की पॉइंट बनता है। फिर make list of highlight topics cover during the preparation, so easily you can remember the topics. अब अब आती है हाईलाइट्स की, कि लाइक आपने फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग लिया है तो उसमें आपने कौन से टॉपिक की, कि लाइक आपने फ्लूइड फ्लो पढ़ लिया है और फ्लूइड फ्लो में इस तरह से ये सभी टॉपिक्स आपने कर लिए हैं, तो इस तरह से उसको हाईलाइट कर लीजिए। फिर आपने हीट ट्रांसफ़र स्किप किया थे और इवापोरेशन स्टडी किया है तो इवापोरेशन को हाईलाइट कर लीजिए। इवन कोई टॉपिक को आपने उसमें से नहीं किया कि लाइक आपने डिस्टिलेशन तो टॉपिक अच्छे से किया, राउल्ट्स लॉ वगैरह कर लिया, बट उसके मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स आपने नहीं किए, तो उसको हाईलाइट मत करिए, because highlights मतलब कि आपका टॉपिक कवर हो जाएगा। तो टॉपिक कवर कौन सा हुआ तो वो अच्छे से हाईलाइट करें, और जो हाईलाइट नहीं किया है वो हो गया आपका ये रिमेनिंग टॉपिक। तो उससे क्या होगा कि आप फाइंड आउट कर सकेंगे कितना टॉपिक आपका हो चुका है, कितना टॉपिक अभी बाकी है। उसी तरह से ड्राइंग के अंदर आपने सिर्फ लायोफिलाइजेशन ही किया है तो ये हाईलाइट करके रखिए कि method of freeze drying and lyophilisation किया है, दूसरे टॉपिक अभी भी बाकी है, तो ये आपको प्रॉपर आइडिया देगा। So this will provide you the progress of your study, कि आपकी स्टडी की प्रोग्रेस क्या है। तो हो सके तो GPAT का जो सिलेबस है जिसकी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वो डाउनलोड करके उसकी प्रिंट ले लीजिए और अच्छे से मार्कर से आप जो भी पॉइंट्स करते हैं वो रेगुलर मार्क करते रहे। Also help you for revision of the topics, कि टॉपिक का रिवीजन करने तो आपको पता चलेगा कि आपने फ्लूइड फ्लो पढ़ा है तो उसका रिवीजन कर लीजिए, डिस्टिलेशन पढ़ा है तो उसका रिवीजन कर लीजिए, और पता है कि आपका हीट ट्रांसफ़र बाकी है तो उसके लिए प्लान कर लीजिए कि हीट ट्रांसफ़र के स्टडी आप कब करोगे, कहाँ से करोगे, तो वो एक इम्पोर्टेंट बनेगा। फिर every year there are six to eight questions based on spectroscopy, कि जैसे मास स्पेक्ट्रोस्कोपी है, यूवी वगैरह है, आईआर वगैरह में से एनएमआर स्पेक्ट्रोस्कोपी, फिर क्रोमेटोग्राफी जैसे कि gas chromatography, HPLC, fire paper chromatography, thin layer chromatography, सभी में से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि लाइक देखो GPAT के सिलेबस में भी ये दिया है कि क्रोमेटोग्राफी और अल्ट्रावायोलेट एंड विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी, तो वहाँ से हर बार काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि जो एनालिटिकल केमिस्ट्री हम कहते हैं, फार्मास्यूटिकल एनालिसिस जो कहते हैं, तो student must read this chapters throughoutly, कि प्रॉपर अच्छे से बिना कोई टॉपिक को स्किप करे कि like Fischer's, Woodward Fischer's rule में से क्वेश्चंस आते हैं, फिर डाइइलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट्स या फिर डाइइलेक्ट्रिक ट्रांजिशंस में से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसी तरह से यहाँ पे देखो कि थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी है, preparative TLC, paper chromatography, GC, GLC, सभी में से क्वेश्चंस आते हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Make the separate notes from the classification of drug from pharmacology के फार्माकोलॉजी जो आप स्टडी करते हैं तो फार्माकोलॉजी का जो क्लासिफिकेशन है तो उसके एक अलग से नोट्स बना लीजिए। फिर शेड्यूल्स ऑफ द ड्रग्स कि जो शेड्यूल एम वन हम कहते हैं कि शेड्यूल एफ कहते हैं कि शेड्यूल डबल एफ जो आता है, शेड्यूल एम आता है, शेड्यूल एफ वन होता है, एम वन होता है, तो ऐसे जो शेड्यूल्स में से डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं तो उसके एक अलग से अच्छे नोट्स बना लीजिए। फार्मास्यूटिकल जो क्लासिफिकेशन से अलग अलग मेडिसिन का कि एंटीवायरल ड्रग्स है, drug acting on respiratory system, drug acting on autonomic nervous system, chemotherapy है, एंटी कैंसर ड्रग्स है, तो ये सभी ड्रग्स का अच्छे से एक क्लासिफिकेशन का एक आप अलग से नोट्स बना लीजिए। Also make a chart और टेबल रिगार्डिंग हेट्रोसाइक्लिक रिंग स्ट्रक्चर की जो हेट्रोसाइक्लिक रिंग आती है उसका एक अलग से चार्ट या फिर टेबल बना के आपके रूम के अंदर आप लगा सकते हैं। फिर name and reaction and B S C C use and microscopy of herbal drugs, कि जो बी एस की हम बात करते हैं, biological source, chemical constituent use, microscopy related notes या फिर एक अच्छा सा वॉलपेपर या फिर चार्ट बना लीजिए कि ऐसा कोई एक चार्ट है और ये चार्ट आपके जो रूम है वो रूम के अंदर आप लगा सकते हैं एज अ वॉलपेपर की तरह। तो क्या है कि जब भी आप कोई एक्टिविटी करते हैं तो उस वक्त ये चार्ट आपकी नज़रों के सामने रहेगा और रेगुलर उसमें से आप रिवीजन कर सकते हैं कि जब भी आप प्रिपरेशन करते हो फिर the frequency of numerical problem is increasing in GPAT every year, so individual must attempt the problems for scoring the good marks in GPAT. कि जो कुछ न्यूमेरिकल्स क्वेश्चंस होते हैं तो बायोफार्मास्यूटिक्स है, depression in freezing point, alligation method, H L B value से, डोज कैलकुलेशंस रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं based on body weight and age. तो ऐसे न्यूमेरिकल्स की भी आप प्रैक्टिस करें कि जिससे आप अच्छा रैंक ला सकते हैं, स्कोर कर सकते हैं। फिर solve the GPAT test series daily, it will help you in evaluate yourself regarding the various topic and your preparation. So solve the topic wise test, chapter wise, read explanation and solution of the questions. की जो PHARMAROCKS ने जो GPAT टेस्ट सीरीज बनाई है आपके लिए, तो उसके अंदर एक फीचर ये है कि टेस्ट देने के बाद उसका पूरा अच्छे से एक्सप्लेनेशन होता है कि जो भी MCQ आप, अ, सॉल्व करते हैं वो MCQ का प्रॉपर सॉल्यूशन और एक्सप्लेनेशन रहेगा। तो इससे फ़ायदा ये होगा कि जो भी आप MCQ पढ़ते हैं या फिर सॉल्व करते हैं पेपर, तो उसके बाद उसका पूरा सॉल्यूशन रहता है विथ एक्सप्लेनेशन। तो उससे क्या फ़ायदा होगा कि वो टॉपिक का थियरी भी आपका कवर हो जाएगा। तो ये बेनिफिट है। तो good luck for your exam preparations, do the best and good luck. जो भी आपको क्वेरी हो PHARMAROCKS को ज्वाइन कर सकते हैं। PHARMAROCKS के ऐप पर भी आपको अफोर्डेबल कोर्सेज मिलेंगे। साथों साथ जो व्हाट्सएप ग्रुप है वो भी ज्वाइन कर सकते हैं GPAT के अच्छे से प्रिपरेशंस करने के लिए। और कोई भी टाइम हो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं हमें to solve your all the queries regarding the GPAT examination. So regular touch में रहिए PHARMAROCKS के साथ और यूज़ कर सकते हैं Android application Google Play Store पर से डाउनलोड करके। आईफोन यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। So good luck and all the best.